नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. N नाम वाले व्यक्ति से क्यों बचकर रहना चाहिए? सभी को बचकर रहना चाहिए। क्यों? आइए हम जानते हैं इनके विवाह के जी बारे में, जीवन साथी के बारे में, करियर के बारे में, पैसा, लव और रोमांस स्वभाव के बारे में। N नाम वाले थोड़े से मुंहफट होते हैं, पर खुश मिजाज, मस्त मौला, हरफन मौला। इन्हें दुनियादारी की ज़्यादा चिंता होती है, पर मस्त रहते हैं। अपने माँ बाप की केयर करने वाले। इनका जीवन साथी बहुत प्यार करने वाला मिलता है। हालांकि शुरुआत में थोड़ी परेशानियां आती हैं, पर इनके बस में सभी हो जाते हैं। N नाम वालों में एक आकर्षण शक्ति होती है। जो लोग इनके संगत में आते हैं या इनके साथ जुड़ते हैं, वो इनके ही होकर रह जाते हैं। बहुत खूबसूरत सा नाम है N से, और N नाम हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग भी है। दोस्तों, N नाम वाले की अगर हम बात करें इनके शिक्षा की, तो ये आप अगर हम कहें तो ये सक्सेस होते हैं अपनी लाइफ में। बहुत आसानी से इन्हें एक जॉब तो प्राप्त हो ही जाती है, लेकिन इन्हें थोड़ा सा स्ट्रगल कब करना पड़ता है, जब संतान वाला पार्ट जो है इनको थोड़ा सा लेट है, क्योंकि संतान थोड़ी इनकी लेट से होती है। हालांकि ऐसा नहीं है कि सबों के साथ होता है, लेकिन 50% मामलों में थोड़ी लेट हो जाती है। अगर हम बात करें इनके लव के बारे में, तो हालांकि ये इन चक्करों में नहीं पड़ते, लेकिन लोग खुद ब खुद इनसे जुड़ जाते हैं। जिनसे भी ये बात करते हैं या करती हैं, वो लोग इनके आकर्षण में बंध जाते हैं। इनकी बातों में एक अलग चार्मिंग होता है। वैसे ये नहीं है कि N नाम वाले चापलूसी करते हैं, नहीं, ये बिल्कुल एक पॉइंट पे रहते हैं। इनका आप कहेंगे कि दिल फेंक है, नहीं है, बस बातें करते हैं। हाँ, थोड़े मुंहफट होते हैं, इनका मुंहफटपन ही लोगों को पसंद आ जाता है। जो मन में आता है बस बोल देंगे, ये नहीं समझेंगे कि सामने वाले को बुरा भी लग सकता है। लोगों को लगता भी नहीं है बुरा इनकी बातों का, क्योंकि ये इतने केयरिंग ही होते हैं कि लोग खुद ब खुद इनके साथ रहना पसंद करते हैं। इनके जीवन में हालांकि इनको खुशियां ज़्यादा प्राप्त होती है, लेकिन तकलीफ़ें भी आती हैं, संघर्ष भी होते हैं, जैसे सभी को होते हैं वैसे ही होते हैं। ऐसा नहीं है कि N वाले पूरा 100% सक्सेस है, नहीं, 90% इनका लाइफ बहुत सुंदर होता है। 10% अगर हम कहें तो इनको थोड़ा सा जर्नी ज़्यादा करना पड़ता है, चाहे वो इनके करियर को लेके हो, स्वास्थ्य के लेके हो, क्योंकि स्वास्थ्य के मामलों में भी थोड़ी सी इनकी परेशानी बनी रहती है। अगर आप महिला हैं तो हार्मोनल परेशानियाँ आपको परेशान करेंगी, और अगर आप पुरुष हैं तो फिर आपका जो ये जॉब करते हैं या करियर है, आपका बिजनेस है, तो इनको लेकर थोड़ा सा आपका अप डाउन बना रहता है। यात्राएँ आपकी होती रहती हैं, लेकिन ये यात्राएँ भी आपको आनंद देती हैं। आपको पसंद आने लगता है धीरे धीरे यात्रा करना। आप अगर नौकरी या जॉब करते हैं तो इस फील्ड में आपको आगे बढ़ने के बहुत सारे मौके मिलते हैं। कम प्रयास में आपको ज़्यादा सफलता मिलता है। अगर हम देखें तो आपके ऑफिस में भी आपका रुआब रहता है, आपका रुतबा रहता है। लोग आपको सुनना पसंद करते हैं, आपको देखना पसंद करते हैं। लेकिन आप इन सभी चीज़ों में नहीं पड़ते, क्योंकि आपको ये सभी चीज़ें कोई ख़ास पसंद नहीं है। इन आपके लिए क्या है कि आप जो भी मिला बहुत अच्छे से बात कर लिए, हो गया, हाय हेलो भर। लेकिन लोग आपसे जुड़ जाते हैं क्योंकि आप लोगों को आकर्षित करती हैं। और अगर आप लड़का भी हैं तो भी आपसे लोग खुद ब खुद आ, मिलने लगते हैं, आपसे आके बातें करना उन्हें अच्छा लगता है। दोस्तों, आपको स्टाइल में रहना बहुत पसंद है। स्टाइल के कपड़े पहनना, आप लगभग सारे आउटफिट आप यूज करते हैं, आपको सारी कुछ पसंद है। अगर आप लड़की हैं तो आप जीन्स भी पहन लेंगी, साड़ी भी पहन लेंगी, सूट भी पहन लेंगी, और आपको जो मर्जी हो वो आप करेंगे। आपको हालाँकि पूरे परिवार को लेकर चलना पसंद है, लेकिन कोई भी अगर आपके मन के लायक नहीं हुआ तो आप उन्हें साइड करते हुए आपको देरी नहीं लगता है। आपको अपनी रिश्तों की कद्र होती है, लेकिन आपके मुंहफट के कारण थोड़े से लोग आपसे खपा भी होते हैं, और जो आपको आपसे खपा होते हैं या आपके साथ आपको लगता है कि इनसे आपकी नहीं निभेगी, उन्हें आप साइड कर देते हैं या खुद साइड हो जाते हैं। आपको अनबन वाले रिश्ते लेकर चलना पसंद नहीं है, इसलिए तो कहते हैं कि N वाले या तो लोग इनसे जुड़ जाते हैं या फिर इन ये लोग लोगों को साइड कर देते हैं। बहुत खूबसूरत होते हैं N अक्षर वाले। अगर हम कहें तो इनके चेहरे में आकर्षण रहता है, दिख दिखते अच्छे हैं, इनकी लंबे नाकें होती हैं, आंखें खूबसूरत होती हैं, अगर कहें तो ललाट ऊंचा होता है। N नाम वालों का अगर हम कहें, अगर बचपन से वो नहीं भी ठीक दिखते हैं तो N नाम से अगर उनका शरीर जुड़ जाए N नाम से, तो वो खूबसूरत हो जाते हैं। N नाम वालों की एक और खासियत है कि इन्हें विदेश यात्रा करना या फिर अपने जन्म स्थान से दूर रहना बहुत अच्छा लगता है। यानी लोगों, नए लोगों से जुड़ना, नए लोगों से मिलना, अपने जीवन साथी के प्रति बहुत वफादार।
ज़रूरत से ज़्यादा वफादार। मुझे लगता है कि सब जितने भी लोग हैं दुनिया में N नाम वाले, उन सबों में सबसे ज़्यादा अग्रणी है वफादारी के मामले में। बहुत खूबसूरत। दोस्तों, N नाम वाले बहुत केयरिंग होते हैं। इन्होंने अगर किसी से प्यार कर लिया तो अंत तक निभाएँगे। N नाम वाली की सबसे बड़ी खासियत, इनके और इनके जीवन साथी के बीच में कोई तीसरा आ ही नहीं सकता। ये प्यार के मामले में बहुत स्टिक होते हैं। वैसे कभी-कभी लड़कपन में थोड़े से इधर-उधर के चक्कर में झुकाव हो जाता है, पर वो सिर्फ एक आकर्षण होता है, प्यार नहीं होता है। इसकी तो हम गारंटी दे सकते हैं। आकर्षण अक्सर हम 15-16 की उम्र में, 18 की उम्र में, 20 की उम्र में, ये जो उम्र होती है अक्सर लोग बहक जाते हैं, पर ये फिर भी अपनी बातों से लोगों में उलझने पैदा करके अपना रास्ता निकाल के साइड हो जाते हैं। बहुत खूबसूरत, बहुत होशियार, बहुत बुद्धिमान और किसी के ऊपर आश्रित रहना इनके बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये खुद अपने पैरों पर खड़े रहेंगे, चाहे वो बिजनेस करें, जॉब करें या फिर कोई भी काम करें। इन्हें दूसरों की बातें सुनना, को, कोई इनको दो बात सुना दे, वो इन्हें पसंद नहीं, बर्दाश्त के बाहर। और दूसरों की अंदर भी रहना पसंद नहीं होता है N नाम वालों को। इसके साथ ही अगर हम कहें तो इनका रिश्ता अपनी भाई बहनों से बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा लगाव, केयरिंग इतना कि अपना बहुत इंपॉर्टेंट काम भी है तो वो भी वो साइड रख देंगे अपनों के लिए। इतने ज़्यादा केयर करने वाले होते हैं, अपनों के लिए ये खुद का लॉस कर लेते हैं। और कभी-कभी तो लोग इनका गलत फ़ायदा भी उठाते हैं। हालांकि अपने इनको परेशान तो नहीं करते, इनको अपने दगा नहीं देते, पर दूसरों से कभी-कभी इनको थोड़ी सी परेशानी आ जाती है, क्योंकि दूसरे इनसे जलते हैं, इनकी सफलता को देखकर जलते हैं, इनके स्टाइल को देख के जलते हैं। बहुत ही स्टाइलिश, बहुत स्टाइल में रहना इन्हें पसंद है, इन्हें फैशन पसंद है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।